नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आज हम आपको देने जा रहे हैं नियोजित शिक्षक को लेकर। जैसा कि आपको पता है कि जितने भी नियोजित शिक्षक हैं उनको सक्षमता परीक्षा देना है, उसी उसी को लेकर एक अपडेट आया है, यानी कि मार्च अप्रैल में आयोजित की जा सकती है परीक्षा। पास होने पर मिलेगा राजकर्मी का दर्जा। जी हाँ, जो पास करेंगे वो राजकर्मी बनेंगे, जो पास नहीं करेंगे उनको दो अटेम्प्ट और देना पड़ेगा, यानी कि टोटल आपको तीन अटेम्प्ट है राजकर्मी बनने के लिए। बिहार बोर्ड लेगा नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा, यानी कि BPSC नहीं लेगा, बीएसईबी के द्वारा लिया जाएगा। और जब उनके द्वारा लिया जाएगा तो समझिए उतना हार्ड एग्जाम नहीं होगा। यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि जिला स्तर का होगा इनका स्वर्ण। तीन लाख पचास हज़ार नियोजित शिक्षक हैं राज्य भर में, यानी कि टोटल बात की जाए ओवरऑल तो साढ़े तीन लाख कैंडिडेट हैं सक्षमता परीक्षा देने के लिए। तीन मौके मिलेंगे शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा पास करने के लिए। तीनों जिलों का विकल्प मांगा जाएगा, यानी कि आपसे तीन जिल विकल्प मांगे जाएंगे। सीएम ने नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में जल्द सक्षमता परीक्षा लेने की बात कही थी। इस परीक्षा में पास नहीं होने वाले निकाय शिक्षक बने रहेंगे, यानी कि शिक्षक बने रहेंगे लेकिन निकाय शिक्षक ही कहलाएंगे। वरीयता के लिए ये होंगे माम मानदंड। तो चलिए सारे खबर को विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। ये खबर हिंदुस्तान ब्यूरो में छपा है और पटना छप के आ रही है। राज्य के करीब साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति लेगी, यानी कि छह क्षमता साढ़े तीन लाख शिक्षकों को कौन लेगा? तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, जिसको हम लोग बीएसईबी बोलते हैं। शिक्षा विभाग ने समिति को इसके लिए प्राधिकृत कर दिया है। विभाग ने सोमवार को इस संबंध में आदेश जारी किया है, यानी कि सोमवार के तरफ से आदेश दे दिया गया था। पदाधिकारियों को दिया गया आदेश, यानी कि छह क्षमता परीक्षा पास करने पर ही नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी की दर्जा मिलेगा। जो शिक्षक छह क्षमता परीक्षा पास करेंगे उन्हीं को ही राजकर्मी का दर्जा मिलेगा, अन्यथा किन्हीं को नहीं। परीक्षा पास करने के लिए शिक्षकों को तीन मौके मिलेंगे। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार मार्च अप्रैल 2024 में यह परीक्षा ली जा सकती है। जी हाँ, जो मार्च लेने एग्जाम लेने का समय है वो मार्च अप्रैल, फिर भी हम कहते हैं मार्च अप्रैल से ऊपर चला जाएगा क्योंकि उस समय चुनाव होगा तो चुनाव में तो एग्जाम होगा नहीं, उससे उसके बाद ही होगा।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 13 नवंबर को गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में भी कहा था कि जल्द ही सभी शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। इसको लेकर पदाधिकारियों को आदेश दिया गया है। विभाग ने जारी आदेश में कहा है कि बिहार विद्यालय विशेष शिक्षक नियमावली 2023 में यह लिखा है कि एक सरकारी एजेंसी के माध्यम से नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। इसी क्रम में उक्त फैसला लिया गया है। कैबिनेट ने 26 दिसंबर को दी थी स्वीकृति। जी हाँ, ये सक्षमता परीक्षा के लिए राजकर्मी के लिए कैबिनेट की तरफ से ही ये कदम उठाया गया है और ये 26 दिसंबर को ही फैसला लिया गया था। मालूम हो कि 26 दिसंबर 2023 को राज्य कैबिनेट ने बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 की स्वीकृति दी थी। इसके तहत नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा देंगे और आवंटित स्कूल में योगदान करेंगे, यानी कि जो स्कूल वो चूज करेंगे, जो उनका स्कूल आवंटित होगा उसी स्कूल में योगदान करेंगे। उनके लिए वो क्या है, तीन ऑप्शन जिला वाला वो चूज करना होगा, यानी कि रैंक के अनुसार उनको अब जिला मिलेगा। यानी कि जो टीचर पहले से घर में थे उनको अब बाहर जाना होगा। अगर ज़्यादा नंबर लाएंगे तो वो अपने होम ज़िले में रह जाएंगे, लेकिन होम ज़िले में कहाँ रहेंगे ये कहना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। योगदान के साथ ही नियोजित शिक्षक विशेष शिक्षक कहलाएंगे। इसके साथ ही उन्हें बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से बहाल शिक्षकों के अनुरूप ही वेतनमान और अन्य लाभ मिलने लगेगा। सक्षमता परीक्षा के तीन तीसरे प्रयास में भी असफल रहने पर वह स्थानीय निकाय शिक्षक बने रहेंगे, यानी कि उनको हटाया नहीं जाएगा, वो स्थानीय शिक्षक बन के रहेंगे और इनको लेकर विभाग द्वारा अलग से विचार किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक और बात कही गई है कि इनको अलग से विचार किया जाएगा अगर वो तीन बार में भी पास नहीं करते हैं तो। अब जिला स्तर का होगा इनका स्वर्ण, किनका होगा तो सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले टीचर को होगा। देख सकते हैं कहा जा रहा है कि सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद आवंटित स्कूल में योगदान करने की तिथि से शिक्षक का पद जिला स्तर पर एकल स्वर्ण के रूप में विलय हो जाएगा। जी हाँ, जो भी स्कूल में योगदान करेंगे उनका शिक्षक का पद जिला स्तर पर एकल स्वर्ण में विलय हो जाएगा। वे एक अलग स्वर्ण का गठन करेंगे जिनकी सेवा शर्त को इस नई नियमावली के तहत लागू माना जाएगा। यानी कि जो बहाली चल रही है या जो सक्षमता परीक्षा होगी वो नई नियमावली 2023 के आधार पर ही होगा, तो उसी के तहत माना जाएगा। जब कभी विशेष शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाते हैं या त्यागपत्र देते हैं या बर्खास्त किए जाते हैं तो उनकी रिक्ति पर स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्ति नहीं की जाएगी। जिला स्तर पर विशिष्ट शिक्षकों की एक वरीयता सूची संधारित की जाएगी। शिक्षकों की प्रत्येक श्रेणी या प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए विषयवार एक अलग वरीयता सूची तैयार की जाएगी। अब देख लीजिए वरीयता यानी कि सीनियर वरीयता के लिए होंगे माप मानदंड क्या होंगे वो भी आप जान लीजिए। स्थानीय निकायों के शिक्षकों के रूप में प्रशिक्षित वेतनमान प्राप्त करने की तिथि, जहां दो शिक्षक एक ही तिथि साझा करते हैं उनकी जन्मतिथि वरीयता तय करेगी, यानी कि उनके डेट ऑफ बर्थ के आधार पर उनकी वरीयता तय होगा, यानी कि उम्र के हिसाब से जिनका उम्र ज़्यादा होगा उनकी वरीयता मिलेगा, यानी कि दोनों शिक्षक अगर एक साथ मिल जाते हैं तो। विशेष शिक्षकों की प्रोन्नति के लिए आठ वर्ष समय अवधि रखी गई है, यानी कि प्रमोशन के लिए आठ वर्ष का समय दिया गया है। उपलब्ध रिक्तियों के आधार पर इनका लाभ मिलेगा। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा सक्षमता परीक्षा को लेकर तो उससे भी अपडेट हम आपको जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।